BREAKING NEWS और BREAKING NEWS यही है कि Zaid Ali का एक्सीडेंट हुआ है और उन्होंने कंफर्म नहीं किया कि कार एक्सीडेंट है या क्या है, लेकिन डिटेल्स आप लोगों को दे देते हैं। लेकिन एक और बात कि उनकी रिक्वेस्ट है, एक, एक रिक्वेस्ट है उनकी, वो आप लोगों ने जाननी है, ठीक है ना। इस वीडियो के पूरा देखें, ठीक है ना, और कमेंट, कमेंट कर दें, ठीक है ना, आप लोग क्या राय है। और कमेंट सेक्शन वैसे ही आपने उसके अंदर कमेंट्स करने हैं क्योंकि पॉजिटिव मैसेज जाएगा Zaid Ali की तरफ। और कार एक्सीडेंट का नहीं उन्होंने कंफर्म किया, लेकिन अब मैसेज क्या है, without any further, without any further message की तरफ चलते हैं, ठीक है ना। वो क्या कह रहे हैं, अब उन्होंने सबसे पहले कहा है सलाम एवरीवन, ठीक है ना, वालेकुम अस्सलाम, these past few days have been one of the most hectic days of my life, ठीक है ना। फिर उन्होंने अनाउंस किया कि I was recently in a terrible accident in which it I hit my head, ठीक है ना। अब यहाँ पर उन्होंने नहीं बताया कि कार एक्सीडेंट था या क्या था, ठीक है ना। ये ज़रा सोचने वाली बात है। अब आप लोगों को अगर पता है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं, ठीक है ना। और and I completely passed out, ठीक है ना। और फिर उनको वेकिंग अप पे पता चला कि उनका एक्सीडेंट हुआ है और and I have been extremely lucky that there were no internal bleeding, ठीक है ना। ये उन्होंने अनाउंस किया कि इंटरनल ब्लीडिंग नहीं हुई हेड के अंदर। My head is currently deformed and swollen, मतलब स्वेल हो चुका है उनका जो है ना सर, ठीक है ना। And it's difficult to eat anything and I have been vomiting repeat, repeatedly, ठीक है ना। और ये उन्होंने अनाउंस किया जी, ये मतलब उनका मेजर एक्सीडेंट हुआ है, टेरिबल एक्सीडेंट हुआ है, ठीक है ना। और फिर उन्होंने कहा है कि I remember when it first happened I was in such uncontrollable, uncontrollable pain, ठीक है ना। और उनसे बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था ना। I was begging Allah to take everything I have just to make this pain go away, ठीक है ना। मतलब आप लोग उनकी ब-, मतलब इससे अंदाज़ा हो सकता है कि कितनी उनको तकलीफ़ हुई है जो एक्सीडेंट हुआ है, ठीक है ना। अच्छा जी, उसके बाद कह रहे हैं जी all the worldly problems I had they didn't matter any more. A few days later now I realize that sometime, sometimes we neglect the biggest blessing that Allah has given us which is our health. क्या बात कर रहे हैं माशाल्लाह से, ठीक है ना। आप लोग खुद इसको पढ़ें, ठीक है ना। उसके बाद उन्होंने क्या बात की कि there is nothing greater than health, मतलब वो अल्लाह ताला की जो नेमतें हैं ना उसको बता रहे हैं कि यार ये हेल्थ एक बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह, अल्लाह ताला की तरफ से, ठीक है ना। वाकई सही बात है, ठीक है ना। तो उन्होंने फिर आगे से बताया कि डॉक्टर सेड, ये अब उनकी अनाउंसमेंट रिक्वेस्ट है, ठीक है ना। तो the doctor said it would take seven to ten days for me to start doing my daily activities but it could take up to few months, ठीक है ना। ये उन्होंने थोड़ा सा बता दिया कि लेटेस्ट के अब क्या सारा सिलसिला है। और उसके बाद कहना है all I request at this point is to just keep me in your दुआस, ठीक है ना। ये मैं आपको बताना चाह रहा था कि ये उनकी रिक्वेस्ट है। तो ऑब्वियस सी बात है, अब देखें ना कुछ और न्यूज़ Zaid Ali की या कुछ यूट्यूबर्स की आती है तो वो हम दे देते हैं, लेकिन ये अब ऑब्वियस सी बात है कि Zaid Ali इस वक्त आप लोग समझ सकते हैं कि डिफ़िकल्ट फेज़ में है।
ऑफ लाइफ। तो ये न्यूज़ बनाना ज़रूरी था। अब आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में इनके लिए दुआ करनी है, ठीक है ना। और इन्होंने काफ़ी पॉजिटिव बातें की हैं, ठीक है ना। अब आप लोग पॉजिटिव मैसेज दें और इन्होंने आपको मैंने वो भी बता दिया कि कितना डॉक्टर्स क्या कह रहे हैं, वो भी सारा आप लोगों को इस मैसेज से पता चल गया। अब यूट्यूबर्स क्या रिएक्ट करते हैं, ये पोस्ट नहीं थी लेकिन फिर भी अगर कुछ आता है आगे तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को दबा सकते हैं for world wide latest news और इससे भी रिलेटेड अगली न्यूज़ के लिए। Thank you so much for watching this video.